नमस्कार, मैं रोहित महाजन आज आपके सामने himachal gk एक ही वीडियो में कंप्लीट रिवीजन लेके आया हूँ। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, इसमें himachal gk की कंप्लीट हंड्रेड परसेंट आपकी रिवीजन आज हो जाएगी। तो अगर आपने पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके कंडक्टर वीडियो में जाके आप जो है कंडक्टर की पहले सारी वीडियो देख सकते हैं, साथ में मैथ की, रीजनिंग की, currentaffair की, ठीक है, क्विक रिवीजन वाली वीडियो आप देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन हम आपके सामने। तो पहला क्वेश्चन है, हिमाचल का क्या अर्थ है? तो बर्फ का पहाड़। जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश की किस दिशा में है? तो बिल्कुल जी उत्तर दिशा में है। तिब्बत हिमाचल प्रदेश की किस ओर है? तो पूर्व की ओर। हिमाचल प्रदेश की किस ओर पंजाब है? तो पंजाब जो है हिमाचल के पश्चिम की ओर है। तो हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? तो बिल्कुल जी पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश की स्थापना हुई थी। तो कमेंट कीजिए हिमाचल दिवस कौन सी डेट को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अड़तालीस में हिमाचल के गठन के समय कितनी रियासतों का विलय हुआ? तो थर्टी वन का हुआ था। समुद्र तल से हिमाचल की औसत ऊंचाई कितनी है? तो बिल्कुल जी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साढ़े तीन सौ से सात हज़ार मीटर जो है समुद्र तल से हिमाचल की औसत ऊंचाई है। शिवालिक की पहाड़ियाँ समुद्र स्तर से कितनी ऊंची हैं? तो बिल्कुल जी हज़ार मीटर। हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल आज कितना है? तो आज जो हिमाचल प्रदेश का जो है क्षेत्रफल पचुंजा हज़ार छः सौ तिहत्तर है ना, पचुंजा हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है, पंजाब के पहाड़ी प्रदेशों का हिमाचल में विलय कब हुआ था? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को। क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न में से हिमाचल से बड़ा कौन सा राज्य है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से एमपी है ना। तो हिमाचल प्रदेश में वर्षा का औसत सोलह सौ मिलीमीटर है। हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? धर्मशाला में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मशाला में वर्षा का औसत कितना है? चौंतीस सौ मिलीमीटर। हिमाचल प्रदेश में कितनी नदियाँ बहती हैं? तो बिल्कुल जी पांच नदियाँ बहती हैं हिमाचल प्रदेश में। तो रावी, ब्यास, चिनाब, सतलुज, यमुना, ये पांच नदियाँ हैं ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के सबसे पूर्व में कौन सी नदी बहती है? तो यमुना। और सबसे छोटी नदी भी कौन सी है? यमुना। जल प्रवाह की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? चिनाब। जल प्रवाह से है चिनाब और वैसे है सतलुज। चंद्र और भागा किस स्थान पर आपस में चिनाब का निर्माण करती हैं? तो बिल्कुल जी लाहौल स्पीति के तांडी जगह पे चंद्र और भागा आपस में मिलती हैं, ठीक है। तो तब जाके चिनाब नदी का निर्माण होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? पुरुषाणी। व्यास नदी का वैदिक नाम क्या है? अर्चाकिया। सतलुज नदी का वैदिक नाम क्या है? शतुद्री। रावी नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले से पंजाब में प्रवेश करती है? तो बिल्कुल जी चंबा जिले से। सतलुज नदी किस जिले से निम्न में से किन जिलों को नहीं छूती? मंडी को नहीं छूती है ना। बास्पा नदी हिमाचल की किस बड़ी नदी की सहायक नदी है? सतलुज की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में मूल हिमाचल वासियों को किरात राजा शांबर का किस आर्य से युद्ध हुआ था? तो बिल्कुल जी देवोदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांबर और देवोदास का युद्ध कितने वर्ष चलता रहा? तो चालीस वर्ष चलता रहा। देवोदास ने शांबर का वध कहाँ किया? तो बिल्कुल जी बिलासपुर इसका सही आंसर आ जाएगा। देवदास का प्रमुख सलाहकार कौन था? ऋषि भारद्वाज। किरात आर्य युद्ध में किरात राजा शांबर का साथ किसने दिया? तो बैरची ने दिया था ना। ऋग्वेद में वर्णित तथा हिमाचल की दक्षिण और पूर्वी ढलानों से आकर बसे लोग आज क्या कहलाते हैं? कोली, हाली, डोम। युद्ध वंशी राजा कीर्तवीर्य ने किन दो ऋषियों के आश्रम पर आक्रमण किया? तो बिल्कुल जी जमदग्नि और वशिष्ठ। तो वैदिक काल में विदेशी आक्रांताओं की दूसरी लहर में कौन लोग हिमाचल में आए? ठाकुर और वैश्य। उत्तर प्रदेश में आकर मध्य हिमाचल में आकर बसने वाले प्राचीन लोग कौन थे? बिल्कुल जी आर्य जो है वो थे। हिमाचल प्रदेश की प्राचीनतम रियासत का क्या नाम था? त्रिगर्त, जो अब कांगड़ा के नाम से जाना जाता है। तो हिमाचल प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी पुरानी रियासत कौन थी? तो कुलूत। ठीक है, त्रिगर्त को किस राजा ने बसाया था? राजकुमार सुशर्मा ने। चंबा राज्य का संस्थापक कौन था? विहंगमणि, है ना। तो चंबा राज्य का संस्थापक कौन था? तो मारू। तो अब अकॉर्डिंग टू ऑप्शन चलना पड़ेगा हमें, है ना। तो चंबा के राजाओं की प्राचीन उपाधि क्या थी? बर्मन। ठीक है, चंबा के किस शासक ने 620 ईस्वी में पहली बार बर्मन उपाधि अपने नाम के साथ लगाई? आदित्य वर्मन ने। तो गद्दियों, ब्राह्मणों और राजपूतों का चंबा से आगमन किस राजा के समय हुआ? अजय वर्मन। चंबा राज्य में चूहों का मारना किस राजा के समय से निश्चित हुआ? तो बिल्कुल जी मूसा बर्मन, क्योंकि जो ये राजा थे इनका जन्म ही चूहों के बीच हुआ था, तो इसलिए मूसा बर्मन का नाम रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 920 में ब्रह्मपुर में अपनी राजधानी चंबा से लाने वाला राजा कौन था? तो साहिल वर्मन। चंबा की किस रानी ने चंबा में पानी लाने के लिए आत्म बलिदान दिया था? नैना देवी। बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए ना। चंबा के किस राजा ने अपने बेटे के लिए स्वेच्छा से गद्दी छोड़ी थी? साहिल वर्मन। किस संत ने साहिल वर्मन को आशीर्वाद दिया कि उसके दस पुत्र हों? गोरखनाथ ने। ब्रह्मपुर ने नरसिंह के मंदिर का निर्माण किसने करवाया?
त्रिभुवन रेखा देवी ने। चंबा का गौरी शंकर मंदिर किसने बनवाया? युवांकर बर्मन ने। तो नूरपुर के किस राजा ने चंबा के राजा जनार्दन को मारा था? जगत सिंह ने। तो कमेंट कीजिए कि नूरपुर का नाम किस रानी के नाम पर रखा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के किस नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के किस राजा ने अपनी रानियों के सती होने पर रोक लगाई थी? तो बिल्कुल जी उम्मेद सिंह ने। तो अठारह सौ उनतालीस में कौन सा यूरोपियन यात्री चंबा पहली बार आया था? विग्ने। लॉर्ड मेयो चंबा कब आए थे? 1871 है ना, तेरह नवंबर। चलो 1871 इंपॉर्टेंट है। तो वाइसराय कर्जन पत्नी सहित चंबा में कब आए थे? उन्नीस सौ में, है ना। 1908 में चंबा के भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना किसने की? भूरी सिंह ने। तो याद रखिए भूरी सिंह म्यूजियम, ठीक है, 1908 में बना था, जिसकी स्थापना भूरी सिंह ने की थी। तो नेक्स्ट, और वो चंबा में पढ़ते आए, ठीक है, ये संग्रहालय चंबा में पड़ता है, ये भी याद रखिए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंबा में चित्रकला की कौन सी शैली विकसित हुई? बसोली शैली। हिमाचल से वीरभूमि किस क्षेत्र को कहा जाता है? कांगड़ा हमीरपुर को। कांगड़ा का पौराणिक नाम क्या है? त्रिगत। सुशर्मा चंद्र महाभारत के किस की ओर से लड़े थे? तो कौरवों की ओर से लड़े थे सुशर्मा चंद्र। तो कांगड़ा के किले नगरकोट भूमिकोट को मोहम्मद गजनवी ने कब जीता? 1109 में। तो अंत तक बने रहिए, पूरी रिवीजन करके रहेंगे आज हम himachal gk की। अच्छे से देखिए, इन्हीं में से आपका himachal gk कवर हो जाएगा। अहमदाबाद दुरानी ने कांगड़ा के किस राजा को अठारहवीं शताब्दी में जलंधर और दो आब का गवर्नर बनाया था? खमन चंद ने। ह्यूनसांग जलंधर कब आया था? छह सौ पैंतीस ईस्वी में। शेरशाह सूरी ने कांगड़ा के किस किले पर आक्रमण किया? तो कब किया था ना शेरशाह सूरी ने कांगड़ा के किले पर आक्रमण? तो जो कांगड़ा का किला है 1540 में उसमें आक्रमण किया था। जहांगीर और नूरजहां कांगड़ा किस सन आए थे? 1622 में। तो प्राचीन काल में शिमला और सिरमौर के बीच रहने वाले कुलिंदा के वंशज आज कौन हैं? तो कनैत। किस राजा के समय में तैमूर ने कांगड़ा पर आक्रमण किया था? मेघचंद्र। कांगड़ा के किस राजा ने कांगड़ा का किला रणजीत सिंह को सौंपा था? संसार चंद। कुलिंदों की शासन पद्धति को क्या कहा जाता है? गणतंत्र। त्रिगर्त की राजधानी जलंधर में ह्यूनसांग चार मास रहा, उस समय त्रिगर्त के कौन सा राज करता था? तो विप्लव। जसवां, गुलेर और दतारपुर की रियासतें किस राज्य का अंग थी? कांगड़ा। नूरपुर रियासत की स्थापना किसने की थी? जेठपाल ने। 1804 में अमर सिंह थापा ने कांगड़ा पर आक्रमण के लिए किसे बुलाया था? तो बिल्कुल जी बिलासपुर के राजा द्वारा पहाड़ी राजाओं के संघ ने। तो 1805 में अमर सिंह थापा की चालीस हजार की विशाल सेना ने संसार चंद को कहाँ पर हराया? तो बिल्कुल जी महल मोरिया। तो कमेंट कीजिए महल मोरिया कहाँ पड़ता है।
तो रंजीत सिंह और सेनाओं ने किसके निमंत्रण पर 1809 में गोरखाओं पर आक्रमण किया? तो बिल्कुल संसार चंद, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो हिस्ट्री के बस इतने क्वेश्चन बहुत है, इसी में से आ जाएगा। अब हम मेले देख रहे हैं। शिवरात्रि का प्रसिद्ध मेला किस शहर में मनाया जाता है? मंडी में। सुजानपुर में कौन सा प्रसिद्ध मेला धूमधाम से मनाया जाता है? सुजानपुर की होली होती है। बिलासपुर का कौन सा व्यापारिक मेला होता है? नलवाड़ी मेला। चंबा का प्रसिद्ध सांस्कृतिक मेला कौन सा है? मिंजर मेला। रेणुका मेला किस जिले में लगता है? सिरमौर में। मणि महेश की यात्रा और मेला किस जिले में होते हैं? चंबा में। लवी नामक मेला कहाँ होता है? रामपुर में। तो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शुलनी मेला कहाँ लगता है? सोलन में। फुलैच का त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? किन्नौर में। फाग मेला कहाँ होता है? रामपुर में। चित्रकारी यात्रा कहाँ होती है? चंबा में। फूल यात्रा कहाँ होती है? किलाड़ पांगी में, डिस्ट्रिक्ट चंबा में पड़ता है ना। नैनी नैना देवी मंदिर किस जिले में है? बिलासपुर में। लोसर, ग्याल्टो, शिशु, थोनथोन, चोधोंग मेले कहाँ लगते हैं? स्पीति में। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट, लोसर तो बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। नववर्ष का त्यौहार लोसर कहाँ मनाया जाता है? नववर्ष का त्यौहार लोसर कहाँ मनाया जाता है? तो बिल्कुल जी लाहौल स्पीति में मनाया जाता है और किन्नौर में मनाया जाता है। ठीक है, ए और बी बोथ आर राइट. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल्लू में ढालपुर मैदान में दशहरा कब मनाया जाता है? तो कब से मनाया जाता है? तो सोलह सौ इक्यावन से मनाया जाता है। ठीक है, कुल्लू का दशहरा है ना, और कहाँ मनाया जाता है? कुल्लू के ढालपुर मैदान में, याद रखिएगा। तो कुल्लू का दशहरा फेमस है, ढालपुर मैदान में होता है और सोलह सौ इक्यावन से मनाया जाता है ना। शिवरात्रि का मेला मंडी में कब से मनाया जाता है? तो याद रखना मंडी में शिवरात्रि फेमस है और 1526 से मनाई जाती है, यानी कि जब पानीपत की लड़ाई हुई थी 1526 में, उस सन से मनाई जाती है। सुई मेला लगता है चंबा में। डूगरी मेला किस देवी की याद में मनाया जाता है? हिडिंबा देवी की। गुग्गा मेला अगस्त सितंबर में कहाँ मनाया जाता है? बिलासपुर में। तो बाबा बड़भाग सिंह मेला जो है ऊना में मनाया जाता है। ये रिपीटेड क्वेश्चन है जो हंड्रेड टाइम हिमाचल में आ चुके हैं। हल्दा त्यौहार नववर्ष की किन घाटी में मनाया जाता है? चंद्रभागा में, है ना। कमेंट कीजिए चंद्रभागा घाटियाँ कहाँ हैं, हर मतलब कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। हरियाली के त्यौहार को जुब्बल और किन्नौर में कहाँ क्या कहा जाता है? दखरैन। दिवाली को कोजाला किस स्थान पर कहा जाता है? लाहौल। भुंडा के त्यौहार का संबंध किससे है? परशुराम से। तो भुंडा त्यौहार प्राय कितने वर्ष में मनाया जाता है? तो बिल्कुल जी बारह वर्ष में। या देखिए लोसर नव वर्ष में मनाया जाता है, भुंडा बारह वर्ष में एक बार मनाया जाता है ना। नवाला का त्यौहार किस जाति के लोग के लिए है? गद्दी के लिए। नवाला त्यौहार किस देवता में पूजा, किस देवता की पूजा के लिए होता है? शिव जी की। मिंजर मेला बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। मिंजर मेले में मिंजर यानी कि मक्की को अर्पित की जाती है तो वरुण देवता को, है ना। तो याद रखिए मिंजर का अर्थ होता है मक्की, और मिंजर मेला कौन से डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है? कमेंट कीजिए। रघुनाथ की प्रसिद्ध मूर्ति को अयोध्या से कौन लाया था? तो बिल्कुल जी दामोदर दास जी लाए थे। सितंबर माह में खैर, सितंबर माह में सैर उत्सव कहाँ मनाई जाती है? तो कांगड़ा में।
कांगड़ा की सैर बड़ी फेमस है, आपने सुनी होगी ना। तो खुंड खस हर बारहवें वर्ष कौन सा त्यौहार मनाते हैं? लोहड़ी। तो ऊपरी शिमला के कोली लोग कौन सा प्रसिद्ध त्यौहार मनाते हैं? शांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल में अमेरिकी सेब, अमेरिकी किस्म का सेब कौन लाया था? तो सैमुअल एवांस स्टॉक। शिवालिक की पहाड़ियों में निम्न में से क्या नहीं उगाया जाता? अंगूर नहीं उगाया जाता है ना। नींबू प्रजाति के फल निम्न में से किस भूखंड में हिमाचल में होते हैं? शिवालिक पहाड़ियों में। तो निम्न में से किस खंड में हिमाचल के सूखे मेवे होते हैं? अल्पाइन खंड में। तो हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में किस स्थान पर एशिया का सबसे बड़ा मत्स्य पालन केंद्र है? देवली में। तो याद रखिए बिलासपुर के अंदर आता है देवली, जहाँ पे मत्स्य पालन केंद्र है, ठीक है। चंबा राज्य में अफीम की खेती कब आरंभ हुई? 1880 में। चंबा के किस वर्ष दुग्ध वितरण योजना प्रारंभ हुई? 1978 में। चंबा शहर में प्रथम जल विद्युत स्टेशन 1910 में प्रारंभ हुआ। हमीरपुर जिले में भेड़ पालन फार्म कहाँ है? ताल में। तो ताल किस लिए है? भेड़ों के पालन के लिए, और हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है, याद रखिए। हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट हिमाचल का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट और लाहौल स्पीति हिमाचल का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, याद रखिए। चाय तैयार करने का कारखाना कांगड़ा में वीड़ पालमपुर में है। नगरोटा में मधुमक्खियों का पालन सरकारी केंद्र कब खुला था? और 1945 में। निम्न में से कांगड़ा के किस स्थान पर स्लेट खान नहीं है? तो कांगड़ा में नहीं है स्लेट की खान, है ना। तो धर्मकोट में भी है, नरवाना में भी है, देओल में भी है। किन्नौर के अभ्रक किस स्थान पर मिलता है? किन्नौर में ना, तंग लिंग खंड में है ना। तो किन्नौर में चांद के भंडारों को क्या कहाँ पता चला है? चड़गांव में चांद के भंडार, ठीक है। तो किन्नौर में गेहूं किस नाम से जाना जाता है? जोड़थो, जोड़थो के नाम पे जा, जाना जाता है किन्नौर में गेहूं को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की विधानसभा के कितने सदस्य हैं? 68। हिमाचल प्रदेश में केंद्र शासित प्रदेश कब बना? 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। उन्नीस सौ सतवंजा में प्रथम क्षेत्रीय परिषद का सदस्य किसे चुना गया? ठाकुर करम सिंह को। उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन आयोग में हिमाचल को किस राज्य में मिलाने का सिफारिश की? तो पंजाब में। 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हिमाचल के प्रमुख प्रशासक एवं लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो राजा बजरंग बहादुर को। उन्नीस सौ छियासठ में हिमाचल के कितने जिले थे? 6 जिले थे। तो कमेंट कीजिए अब हिमाचल के कितने जिले हैं। हिमाचल प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? तो बिल्कुल जी उन्नीस सौ इकहत्तर को। हिमाचल प्रदेश में उच्च न्यायालय कहाँ है? कमेंट कीजिए। हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? मिर्जा हमीदुल्ला बेग। हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इकहत्तर को। हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ले जन के एस कटोच। अठारह सौ इक्कीस में शिमला के प्रथम भवन कौन सा था? कनेडी कॉटेज। शिमला को अंग्रेजों ने ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया? अठारह सौ चौंसठ में। शिमला में गेटरी थिएटर की स्थापना कब की गई? अठारह सौ सतासी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम शिमला में किस घर में रहते थे? रोथनी कैसल। ब्रिटेन, चीन और भारत के बीच वार्ता के फलस्वरूप मैकमोहन रेखा खींचने का निर्णय कब लिया गया? उन्नीस सौ तेरह चौदह में। उन्नीस सौ बतालीस से पैंतालीस तक शिमला किस निर्वासित राज्य का मुख्यालय था? बर्मा। महात्मा गांधी पहली बार शिमला कब आए? उन्नीस सौ इक्कीस में। लॉर्ड वेवेल की पहल पर शिमला वार्ता कब हुई? उन्नीस सौ पैंतालीस में। पाँच जून उन्नीस सौ छियालीस को शिमला में कौन सी प्रसिद्ध मीटिंग की गई? कैबिनेट मिशन की। ऊना हमीरपुर जिलों का निर्माण कब हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर में। बिलासपुर ग्रुप सी का राज्य कब बना? उन्नीस सौ अड़तालीस में। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को बिलासपुर का प्रथम चीफ कमिश्नर कौन बना? राजा आनंद चंद। लॉर्ड मियो चंबा की यात्रा कब पधारे? अठारह सौ पचहत्तर में। अठारह सौ पचहत्तर में दिल्ली दरबार में चंबा राज्य का प्रतिनिधित्व किसने किया था? राजा श्याम सिंह ने। चंबा की भटियात वजारत में कृषि आंदोलन कब हुआ? अठारह सौ पचानवे में। वीडियो को अंत तक जरूर देखनी है, तो बने रहिए, जोश बनाए रखिए, तभी सफलता मिलेगी। दिन बड़े कम बचे हैं। दस को आपका फाइनल एग्जाम है, याद रखिए। अठारह सौ सतवंजा की क्रांति के समय रामपुर बुशहर का शासक कौन था? शमशेर सिंह। और ये वीडियो हर हिमाचल के एग्जाम में काम आएगी आपके। तो याद रखिए, लोकसभा के चार सदस्य होते हैं और राज्यसभा के तीन सदस्य चुने जाते हैं और विधानसभा के अड़सठ सदस्य चुने जाते हैं हिमाचल प्रदेश के ना। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में रामपुर के हिमाचल प्रदेश में विलय का आंदोलन किसने चलाया? अनुलाल ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की शिमला शाखा कब बनी? उन्नीस सौ बीस में। उन्नीस सौ उनतालीस में शिमला में स्थापित हिमालय रियासती प्रजामंडल का अध्यक्ष कौन था? पद्मदेव। किस वर्ष पंजाब की राजधानी शिमला से चंडीगढ़ ले गई, ले जाएगी? उन्नीस सौ तिरवंजा में ना, नाइनटीन फिफ्टी थ्री में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोटा और थाली नृत्य किस जिले में होता है? शिमला सिरमौर में। रीति प्रथा का संबंध है विवाह से। हार विवाह का अर्थ है जबरदस्ती विवाह करना। किस गांव में प्रवेश में प्रमुख मुखिया से आज्ञा लेनी पड़ती है? बिल्कुल जी, सबसे पुराना, सबसे पुराना लोकतंत्र है कुल्लू के मन, कुल्लू के मलाना जगह में है ना। तो अगर वहाँ एंटर करना है तो वहाँ के मुखिया से आज्ञा लेनी पड़ती है ना। तो लड़की के विवाह पर सिरगुंदी की प्रथा कहाँ पर चलता है? कांगड़ा में। गुंत या गौमूत्र समारोह का संबंध किस भाग से है? विवाह से। अखाड़ा और साधु स्वांग किस नाट्यशैली के अंक है? करियाला के। झंझरा अर्थात विधवा विवाह को नियमित पारंपरिक विवाह कहाँ माना जाता है? तो बिल्कुल जी Spiti. Buddhist monastery of Himachal Pradesh के लेखक कौन है? H S Chib. This beautiful India Himachal Pradesh के लेखक कौन है? H S Chib. Over the passes के लेखक कौन है? Christina Noble. कमनीय किन्नौर के लेखक कौन है? Rahul Sankrityayan. Antiquities of Chamba state के लेखक है जे पी एच बोगल। चंबा के प्रसिद्ध काष्ठ मंदिर पुस्तक किसने लिखी? एस रंधावा ने। कुल्लू देश की कथा लालचंद प्रार्थी ने। Himalayan districts of Kullu Lahaul Spiti के लेखक कौन है? Captain Harcourt. History of Punjab hill state के लेखक कौन है? मनोहर लाल। बिलासपुर के किस राजा ने बिलासपुर भूतकाल और वर्तमान काल की पुस्तक लिखी? आनंद चंद ने। किन्नौर लोक साहित्य की रचना रामकृष्ण कौशल ने। हिमालय परिचय का रचयिता कौन है? कनिंघम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालयन सर्किट पुस्तक किसने लिखी? एल एम शर्मा ने। शिमला में गेटरी थिएटर का निर्माण कब हुआ? 1880 में। तो रिवाइज कीजिए क्वेश्चन, जो गेटरी थिएटर था वो अठारह सौ सतासी में बना था। बी ऑप्शन इसका जो है करेक्ट आंसर है। तो बिल्कुल जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, तवारीख ई रियासत सिरमौर के लेखक कौन थे? Colonel Ranjot Singh. The book of Kangra paintings O C Handa ने लिखी थी। Western Himalaya and Tibet book के रचयिता थे M S Srinivas. Himalayan pilgrimage पुस्तक के रचयिता कौन थे? G D Khosla. Cultural heritage of Himalayan पुस्तक के रचयिता कौन थे? G D Khosla. Nora Richard पुस्तक कंट्री लाइफ किस जिले के गांव के विषय में? शिमला के। गुरखा कॉन्केस्ट ऑफ अर्की 1903 पुस्तक किसने लिखी? हुचिसन, हुचिसन ने, है ना। उन्नीस सौ निन्यानवे का चंद्रधर शर्मा गुलेरी पुस्तकालय किसे मिला? तो बिल्कुल जी तीस का जो है वो करेक्ट आंसर है कुमार कृष्ण। तो ए हिस्ट्री ऑफ मंडी पुस्तक 1880 में किसने लिखी? क राम सिंह ने। हिमालयन पोलेंट्री पुस्तक किसने लिखी? टी एस नेगी ने। हिमालयन अबोर्ड ऑफ लाइफ पुस्तक किसने लिखी? जेसी होडी ने। पिक्स एंड लामास रामकृष्ण कौशल ने लिखी है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर की कहानी के लेखक कौन है? Kishori Lal Vaid. Himalayan borders land के रचयिता कौन है? M N Srinivas. A journey in the Himalayan mountains के लेखक कौन है? हरकोट। हिमाचल में सर्वाधिक लोकप्रिय खेल कौन सा है? तीर चलाना।
हिमाचल के स्कीइंग प्रतियोगिता कहाँ होती है? कुफरी में। हैंग ग्लाइडिंग प्रतियोगिता हिमाचल प्रदेश में कहाँ होती है? चंबा में। तो 1920 में निर्मित दक्षिण पूर्वी एशिया का एकमात्र बर्फ का स्केटिंग कहाँ खुला गया था? तो बिल्कुल जी शिमला में। दूल्हे के घर से भरे मिट्टी के बर्तन लोकटू ले जाने की प्रथा कहाँ है? शिमला में। हिमाचल प्रदेश के किस जिले के कुछ गांवों में बहुपति प्रथा प्रचलित है? तो चंबा में। किस जिले की स्त्रियों को सिर ढकने के लिए प्राय ठाटू का प्रयोग करती है? हमीरपुर में। शैतान का नृत्य किस जिले में मनाया जाता है? मंडी में। सयांग वक्यांग वांग्यू किस जिले के लोक नृत्य हैं? कांगड़ा के। ग्रिफी नामक सामूहिक नृत्य चंबा में होता है। हिमाचल में सर्वाधिक लोक नृत्य कौन सा है? मुखोटा नृत्य। करियाला और सवांग चंबा और भरमौर के लोक नृत्य हैं। झनकी और हनातर सिरमौर के लोक नाटक हैं। मंडी का सर्वाधिक लोक नृत्य क्या है? बरलाज। बरलाज जो है मंडी का है ना। छुहारा नृत्य मंडी का है। फेटी और बांसुरी नृत्य जो है मंडी का है, ठीक है। याक नृत्य हिमाचल प्रदेश के सिरमौर का है। लोटा थाले नृत्य कांगड़ा का है। बांगड़ा नृत्य सिरमौर का है। प्रेम और सामाजिक व्यंग से भरपूर गीतों का दोहों का प्रयोग कहाँ कहाँ जाता है? बरलाज। बिलासपुर का प्रसिद्ध लोक नृत्य क्या है? झूरी। फुल्लू फुलमू रामभू कुतु कंजू चंचलो राजा नंदांद और झुकू गद्दी किस जिले के लोक नृत्य हैं? चंबा के। कांगड़ा शैली के चित्रों का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? अठारह सौ में। पहाड़ी चित्रकला का विकास किस राजा के समय हुआ? किसी ने। राजपूत चित्रकला का प्रमुख केंद्र हिमाचल में कौन सा है? शिमला। पहाड़ों में चित्रकला का प्राचीनतम केंद्र कौन सा है? चंबा। नूरपुर का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? गोल्लू। हरतू और छज्जू किस राज्य के जुड़े चित्रकार थे? तो बिलासपुर। मोहम्मदी हयात और मोतीराम किस राज्य के चित्रकार थे? शिमला। तो भगवान विष्णु की चतुर्मुखी कांस्य प्रतिमा वाला हरराय मंदिर कहाँ है? कुल्लू में। ग्यारह सिंगों और हजार हाथों वाली त्रिलोकी कथा त्रिलोकीनाथ की प्रतिमा किस बौद्ध मंदिर में है? ताबो में है, याद रखिए, त्रिलोकीनाथ है ना। पद्म संभव द्वारा स्थापित गुरुघंटाल बौद्ध विहार कहाँ है? किन्नौर में। लाहौल में कितने बौद्ध विहार हैं? चालीस। अब मेले देख लीजिए, बाबा बालकनाथ का मेला मार्च अप्रैल मई में हमीरपुर में लगता है ना। नलवाड़ी मेला बिलासपुर में, ये पशु मेला होता है ना। डुगरी मेला ये देवी हिडिंबा को समर्पित है, ये मनाली में लगता है। सुई मेला ये चंबा में लगता है, ठीक है, ये बच्चों और स्त्री के लिए होता है, ये अप्रैल महीने में होता है। नलवाड़ी मेला ये पशु मेला है, बिलासपुर में होता है मार्च में। मार्कंडेय मेला अप्रैल में होता है, बिलासपुर में होता है। सारी मेला सोलन में होता है, अर्की में ना, जुलाई में।
पत्थर का खेल जिसको हम हलोग कहते हैं, ये शिमला में होता है, यानी कि शिमला से तीस किलोमीटर दूर है हलोग। ये गांव में दिवाली के अगले दिन मनाया जाता है, ठीक है। तो लदारचा मेला ये किब्बर काजा में होता है जुलाई अगस्त में। हरितालिका ये शिव पार्वती की पूजा को समर्पित है, ठीक है, भादो महीने में मनाया जाता है। कुल्लू का दशहरा विश्व प्रसिद्ध कुल्लू दशहरा विजयदशमी के दिन आरंभ होता है और ये सात दिन चलता है। इस दिन कुल्लू के राजा जगत सिंह सोलह सौ सैंतीस से सोलह सौ बहत्तर एडी में अपना राजपाट भगवान रघुनाथ यानी कि राम के नाम समर्पित कर दिया था। मंडी की शिवरात्रि का मेला, मंडी का शिवरात्रि मेला जो है प्रदेश भर में प्रसिद्ध है। मंडी के राजा सूरज सिंह के अठारह पुत्र थे। सभी पुत्र की मृत्यु होने पर सोलह सौ अड़तालीस में सूरज सिंह ने राजगद्दी भगवान श्री कृष्ण को समर्पित कर उस दिन से ये मेला मनाया जा रहा है। होली सुजानपुर टीरा में जो है मनाई जाती है, उसकी प्रसिद्ध है। बाबा बड़भाग सिंह मेला डिस्ट्रिक्ट ऊना में मनाया जाता है। तो ये मेला मैडी नामक स्थान पे होता है, मई जून में मनाया जाता है। लवी मेला शिमला के रामपुर जिले में मनाया जाता है। तो ये तीन दिन तक चलने वाला मेला ये नवंबर में लगता है। मिंजर मेला चंबा में श्रावण मास जुलाई के दूसरे रविवार से शुरू होकर अगले रविवार तक चलता है। थोड़े से मंदिर देख लीजिए। चामुंडा देवी मंदिर नगरोटा भगवान के नज़दीक कांगड़ा में है। बैजनाथ का शिव मंदिर बैजनाथ में है। मसरूर मंदिर मतलब बैजनाथ डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है ना। मसरूर मंदिर हरिपुर में यानी कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। चंबापति मंदिर जो है ये चंबा में है। शक्ति देवी छतराड़ी में जो भरमौर में है। चौरासी मंदिरों का समूह भरमौर में है। ब्रजेश्वरी मंदिर कांगड़ा में है। भागसूनाथ मंदिर जो है धर्मशाला में है यानी कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। दलाई लामा का मठ जो है धर्मशाला में डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। ज्वालाजी मंदिर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। बगला मुख्यमंत्री डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, देरा में है ना। चिंतपूर्णी मंदिर चिंतपूर्णी यानी कि ऊना डिस्ट्रिक्ट में। डेरा बाबा बड़भाग सिंह ऊना डिस्ट्रिक्ट में। माहूनाथ करसोग यानी कि मंडी में। रघुनाथ का मंदिर कुल्लू में। हाटकेशवी मंदिर बजोरा यानी कुल्लू में। डेरा जोगी पंगा ऊना में। बाबा बालकनाथ जोड़ सिद्ध हमीरपुर में। मटन सिद्ध हमीरपुर में। नर्मदेश्वर सुजानपुर हमीरपुर में। भूतनाथ मंदिर मंडी में। अर्धनारीश्वर मंदिर मंडी में। पंचवक्ता मंदिर मंडी में। त्रिलोकीनाथ मंदिर मंडी में। माधव राय मंदिर मंडी में। टाइना मंदिर में। बिजली महादेव कुल्लू में। जमालू देवता कुल्लू में, जिनको मलाना भी बोलते हैं ना। परशुराम मंदिर निर्मण कुल्लू में। हिडिंबा देवी मंदिर मनाली कुल्लू में। डिबकू शिव मंदिर सुलियाली नूरपुर में डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। नैना देवी मंदिर बिलासपुर में। कालीबाड़ी मंदिर शिमला में। जाखू तारा देवी डिगू देवी शिमला में। संकट मोचन मंदिर शिमला में। उषा देवी मंदिर निचार किन्नौर में। उमारमिंग देवता मोरंग यानी किन्नौर में। त्रिलोकीनाथ लाहौल में। त्रिलोकीनाथ दो हैं, ध्यान रखिएगा ना। मृकुला देवी लाहौल में। बाकी आपको पता ही है मंडल जो है तीन मंडल है हमारे ना डिस्ट्रिक्ट सॉरी हिमाचल प्रदेश में। धर्मशाला, मंडी और शिमला, ठीक है, ये तीन मंडल हैं। अब धर्मशाला में कांगड़ा, ऊना, चंबा आते हैं। मंडी में मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर, कुल्लू, लाहौल स्पीति आते हैं और शिमला में शिमला, सोलन, किन्नौर तथा सिरमौर आते हैं। तो तीन मंडल हैं, ठीक है, उनके आगे जो जिले आते हैं वो आपको बता दिए। टोटल जिले कितने? बारह। देखिए परमाणु बद्दी, बरोटीवाला, सोलन, शोगी सोलन में है, नालागढ़, ठीक है, ये कहाँ पड़ जाते हैं? डिस्ट्रिक्ट सोलन में ना। अब नालागढ़, शमशी कुल्लू में है, अंब सिरमौर में है, ठीक है, ये औद्योगिकी केंद्र है हिमाचल प्रदेश के। बाकी बद्दी में भी है औद्योगिक केंद्र मेन है ना। बजोरा तथा तारपिन बनाने वाले कारखाने नाहन सिरमौर में है, रघुनाथपुर बिलासपुर में और मेहतपुर ऊना में है। पालमपुर के अतिरिक्त मंडी के कुछ क्षेत्रों में भी चाय के उत्पादन हैं। मेन पालमपुर में है और कुछ मंडी के क्षेत्रों में भी है। चूड़धार और चूड़ चांदनी जिला सिरमौर के शिरगुल देवता का निवास स्थान माना जाता है। शोभा सिंह आर्ट गैलरी अंद्रेटा के पालमपुर में है। युद्ध स्मारक धर्मशाला जिला कांगड़ा में है, ठीक है, युद्ध स्मारक कहाँ है? धर्मशाला में। रोरिक गैलरी नगर कुल्लू में है। स्टेट म्यूजियम चौड़ा मैदान शिमला में है। भूरिसी म्यूजियम की स्थापना 1908 में हुई थी, ये चंबा में है। तो शिमला शहर की स्थापना 1819 में एडी में लेफ्टिनेंट रोज ने की थी, ठीक है। अंग्रेजों के समय में ये ग्रीष्मकालीन राजधानी थी। शिमला का नाम श्याम श्यामला देवी के नाम पे रखा गया है। शिमला में सर्वप्रथम भवन मेजरी मेजर कैनेडी ने अठारह सौ इक्कीस एडी में कैनेडी हाउस बनवाया था। फरसेटगंज गिरजाघर धर्मशाला में स्थित है। लॉर्ड एल्गिन ने यहाँ पे यहाँ पर दफनाया गया था और इस गिरजाघर के आठ क्विंटल का घंटा भी लगा हुआ है। कांगड़ा के गग्गल में हवाई अड्डा सबसे बड़ा हवाई अड्डा है। हिमाचल में तीन रेल पटरियां हैं, शिमला कालका, जोगिंदरनगर पठानकोट, ऊना नंगल। कांगड़ा नमक की खानें द्रंग और गुम्मा मंडी के स्थानों पर हैं। काला नमक की खानें द्रंग और गुम्मा मंडी स्थानों पर हैं। तो शिमला कालका रेल पटरी के रास्ते में 103 सुरंगें हैं। बंदूक बनाने की कारखाना जो है मंडी में है। चाय की खेती कांगड़ा, पालमपुर और अरैक मंडी में की जाती है। अरैर है ना, ध्यान रखिए। चमड़ा उद्योग के कारखाने बद्दी, बरोटीवाला और नालागढ़ में है। रेशम की कताई बुनाई और गलीचा बनाने का कारखाना नूरपुर कांगड़ा में है। रिट्रीट राष्ट्रपति निवास शिमला से कुछ किलोमीटर की दूरी पर मशोबरा सड़क के किनारे स्थित है। यहाँ पर बने हेलीपैड का नाम कल्याणी है। मंडी को छोटी काशी से पुकारा जाता है के नाम से है ना। कांगड़ा के समलोटी और लदवाड़ा नामक स्थानों पर कांगड़ा पेंटिंग स्कूल चल रहा है। अहमद शाह दुरानी ने कांगड़ा के राजा घमंड चंद को जलंधर दोआब का गवर्नर नियुक्त किया गया है। साहिल वर्मन ने दसवीं शताब्दी में चंबा नगर की स्थापना की थी। लॉर्ड मेयो अठारह सौ इकहत्तर एडी तथा लॉर्ड कर्जन उन्नीस सौ में चंबा की यात्रा पर आए थे।
रविंद्रनाथ टैगोर ने डलहौजी में कुछ मास व्यतीत किए हैं। प्रदेश में तीन प्रकार की ऊन पाई जाती है, व्यांगी, देसड़। इनमें से व्यांगी सबसे अच्छी ऊन है जो किन्नौर क्षेत्र में भेड़ों से प्राप्त होती है। कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में पालमपुर में की गई। राजीव गांधी डिग्री कॉलेज जोगिंद्रनगर में मंडी में है। पर्वत पर्वतारोह प्रशिक्षण संस्थान मंडी ए, मनाली जिला कुल्लू में है, डिस्ट्रिक्ट मनाली में, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। पर्वतारोह प्रशिक्षण संस्थान मनाली जिला कुल्लू में है ना। खजियार चंबा को हिमाचल प्रदेश की मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है। कांगड़ा चाय बाजार में ग्रीन गोल्ड के नाम से बिकती है। हिमाचल नेचर पार्क कुफरी शिमला में है। रेशम के कीड़े का उत्पादन पालमपुर में किया जाता है जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में बढ़ता है। राजकीय पशु कस्तूरी मृग और राजकीय पक्षी मोनाल है, ये पहले था, ठीक है। करंट का कमेंट कीजिए अभी कौन है। सुकेत रियासत की स्थापना सात सौ पैंसठ ईस्वी में बीरसेन ने की थी। बिलासपुर की पुरानी राजधानी कोट कहलूर थी। शिमला जिले का पुराना नाम हांसू था। प्रदेश में मानव सभ्यता की विकास काफ़ी पहले शुरू हो चुका था। इस अवशेष कई स्थानों पर मिले हैं। ओलाफ प्रूफ में सन उन्नीस सौ इक्यावन में नालागढ़ में पुरातत्व अवशेष ढूंढे गए हैं। डॉक्टर जेसी महापात्रा ने कांगड़ा, घनियारा, हरिपुर अन्य घाटियों में उत्तर पाषाण काल के अवशेषों को प्राप्त किया है। इन औजारों को ढूंढने का श्रेय N S Rajgurue, R V Joshi और पी सी खन्ना को जाता है। पत्राचार पाठ्यक्रम का निर्देशालय शिमला में है। सोलन में उद्यान व वानिकी विश्वविद्यालय है। पालमपुर में कृषि विश्वविद्यालय है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय का क्षेत्रीय कार्यालय धर्मशाला में है। हिमाचल में सार्वजनिक सैनिक पाठशाला सोलन जिले के ठाकशाही में स्थित है। सिरमौर के जिला पुस्तकालय का नाम महिमा जिला पुस्तकालय है ना, महिला जिला पुस्तकालय है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना 1970 में हुई थी। मशोबरा में हिमाचल प्रदेश के लोक प्रशासनिक संस्थान 1 जनवरी उन्नीस सौ चौहत्तर से चल रहे हैं। शिमला में हिमाचल कला संस्कृत और भाषा परिषद की स्थापना उन्नीस सौ अठारह में हुई थी। पालमपुर के ड्रो में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र है। वन जीवन सूचना एवं शिक्षा केंद्र मनाली में स्थित है। शिमला के दीनदयाल उपाध्याय चिकित्सालय का पुराना नाम रिपन अस्पताल रखा गया था। धर्मशाला में हिमाचल शिक्षा बोर्ड कार्यालय है। सोलन के कंडाघाट में महिलाओं के लिए बहुशिल्प केंद्र स्थापित किया गया है। धर्मशाला तथा शिमला के शिक्षा संस्थान शिक्षण संस्थान बीएड स्थापित है। चीफ मिनिस्टर ऑफ हिमाचल प्रदेश है Sukhvinder Singh Sukhu ji. First deputy CM है हिमाचल प्रदेश के Mukesh Agnihotri ji. Twenty second current governor है Shiv Pratap Shukla ji. State bird of Himachal Pradesh है western tragopan. State animal of Himachal current जो है स्नो लेपर्ड है। स्टेट ट्री ऑफ हिमाचल प्रदेश है देवदार। स्टेट फ्रूट है apple. State game of Himachal Pradesh है वॉलीबॉल। कैपिटल ऑफ हिमाचल है शिमला। टोटल पॉपुलेशन है हिमाचल प्रदेश की Sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two, Sensex two thousand eleven के accordingly. Total area of Himachal Pradesh है fifty five thousand six hundred seventy three. Total forest area Himachal Pradesh का thirty seven thousand thirty three. Lok Sabha की सीट्स फोर है, राज्यसभा की थ्री है, विधानसभा की सिक्सटी एट है। पाँच नेशनल पार्क है हिमाचल प्रदेश में। Great Himalaya national park Kullu में है, पिन वैली नेशनल पार्क स्पीति में है, खीर गंगा नेशनल पार्क कुल्लू में है, इंद्रकिला नेशनल पार्क कुल्लू में है, सिंबलबारा नेशनल पार्क सिरमौर नाहन में है। राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या आठ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला जो है लाहौल स्पीति है और सबसे छोटा जिला हमीरपुर है, ठीक है। जिला जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है लाहौल स्पीति। सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला है हमीरपुर, सबसे कम साक्षरता वाला है चंबा। राज्य में सर्वाधिक वन किस जिले में है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। राज्य का सबसे ऊंचा बांध है भाखड़ा बांध। हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह अप्रैल को। राज्य भाषा हिंदी व स्थानीय भाषा पहाड़ी है। बोलियां पहाड़ी है ना। घनत्व जो है वन ट्वेंटी थ्री है हिमाचल प्रदेश का घनत्व है ना प्रति वर्ग किलोमीटर, सेंसस टू थाउजेंड इलेवन के अकॉर्डिंगली। हज़ार पुरुषों के मुकाबले महिलाएं हैं नाइन सेवन टू और जन्म दर की प्रतिशत ट्वेंटी टू पॉइंट वन परसेंट। मृत्यु दर है सेवन पॉइंट टू परसेंट। बाकी हाँ, साक्षरता है eighty two point eighty percent, पुरुष में eighty nine point fifty three percent, महिलाओं में seventy five point ninety three percent. लिंग अनुपात है नाइन सेवन टू है ना। तो झीलें देख लीजिए, डिस्ट्रिक्ट चंबा में खजियार झील पड़ती है, ठीक है। तो गड़ासुर झील पड़ती है डिस्ट्रिक्ट चंबा में। लामा झील जो सात छोटी छोटी झीलों का समूह भी कहते हैं वो भी डिस्ट्रिक्ट चंबा में। मणिमहेश झील, ठीक है। महाकाली झील जो खजियार में है, चमेरा झील, ठीक है, ये भी डिस्ट्रिक्ट चंबा में पड़ती है। मंडी की देख लीजिए, शुकसार झील, कुमारवा झील, पराशर झील, रिवालसर झील, कुंतभयोग झील और कुल्लू की भृगु धस्तर, सुरुलसार, रिवालसर झील, पंडोह झील, ठीक है। और जो पंडोह झील है वो मानव निर्मित झील है ये, ठीक है। ये झील कुल्लू जिले में औंट के पास स्थित है। अब डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में एक ढल झील है धर्मशाला में, एक केरी झील है, ठीक है, ये भी धर्मशाला में है। लाहौल स्पीति में चंद्रताल सूरजताल दो ही झीलें हैं ना, और बारालाचे दर्रे के पास है ना। और शिमला में चंद्रनाहन, बस ये याद रखिए चंद्रताल है लाहौल स्पीति में, चंद्रनाहन है शिमला में, नाहन शिमला है ना। और तनु जुब्बर झील भी शिमला में है। बिलासपुर में गोविंद सागर झील है जो कि भाखड़ा डैम के कारण बनी है, ठीक है। ये भी हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है ना, मानव निर्मित है ना। सिरमौर में है रेणुका झील।
सिरमौर में रेणुका झील है, ठीक है, सिरमौर मुख्यालय नाहन में वो जो है स्थित है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है रेणुका झील, जो भगवान परशुराम की माता रेणुका से संबंधित है। किन्नौर में नाको झील, ठीक है। अब गर्म पानी के चश्मे देख लीजिए, कुल्लू में है, मणिकर्ण में, ठीक है, जो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। सबसे पहले देखते हैं मणिकर्ण जगह है, ये भी जो है गर्म पानी का चश्मा है, यहाँ पानी हमेशा उबलता रहता है। और विशिष्ट कुल्लू में विशिष्ट जगह है, वहाँ पे जो है गर्म पानी का चश्मा है। और मनाली के पास है ये ना। और खीर गंगा ये भी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है, है ना, यहाँ भी गर्म पानी का चश्मा है। कसोल ये भी जो है गर्म पानी का चश्मा है, मणिकर्ण से लगभग एक किलोमीटर की दूर पे ना, पार्वती नदी के किनारे। अब डिस्ट्रिक्ट मंडी में तत्ता पानी है, गर्म पानी का चश्मा है ना, सतलुज नदी के पास है ये। बाकी शिमला में है ज्यूरी, रामपुर बुशपुर से आगे ज्यूरी में भी गर्म पानी का चश्मा है। तो आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन आ सके। और पीडीएफ आने के लिए टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। और जितनी भी कंडक्टर की वीडियो हम आज तक डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, सारी वीडियो स्पीड में फटाफट से रिवीजन के लिए आप देख सकते हैं, ठीक है। जो आपको लगता है चीज़ें नोट करनी चाहिए वो नोट कीजिए। और himachal gk जितना मैंने कवर किया इसी में आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपको बाकी भी सब्जेक्ट थोड़े थोड़े कवर करने हैं तो हम नेक्स्ट अब कल भी एक वीडियो लेके आएंगे, ठीक है। Thank you.